प्रदेश सरकार के खाद सुरक्षा एवं और शुदी विभाग ने पत्र जारी करके जनपद में कोरोना की दवाओं के भंडालर की इस्थिति की जानकारी मांगी है जिसके संबंद में दवा विक्रिता समीती के अध्यक्ष योगेंदर नाथ दूबे ने बताया कि शनिवार को खाद सुरक्षा एवं और शुदी विभाग ने कोरोना की तीसरी लेहर को देखते जनपद में कोवीड दवाओं के भंडालर के इस्थिति की जानकारी मांगी है तथा जो पिछली दवा है वा अभी विगी नहीं है उन्होंने कहा कोरोना की तीसरी लेहर आती है तो उससे निपटने के लिए दवा परयात्मात्रा में उपलब्ध है इस संबन्ध में गोरखपूर निउस से बात करते हुए समिती के अध्यक्षी योगेंदर नाथ दुबे ने कहा और ये जानना चाहती है कि मतलब करोना से संबंधिर जो दवाएं है उनकी क्या स्थिति है उनकी भंडारण की क्या स्थिति है चुकि शंभावित तीसरी लहर आनने वाली है और मान्यम्ख मंधर्य योगी आधित नाजी लेकर इसको बहुत शजग होना चाहते हैं कि चुकि दूसरी की लहर में थोड़ी दवाओं की मारा मारी हो गई थी जादे तर दवाएं तो हम लोगों ने अपने All India महमंतरी जो राजिव शिंगल जी थे उनसे और प्रदेश के महमंतरी शिरी सुधीर अगरवाल जी के माध्यम से उपस्त जारी नहों इसके लिए कि एक एडवाईजरी जारी की गई है कि जिले में क्या दवाएं हो उसको रेमडी सिविर है टाउसलेजुमैप है आईवरमेक्टिन है और एंपोर्टरेशिन भी है पोसोकोनाजाल है इस टाइप की जितनी भी दवाएं जो करोना से रिलेटेड है उनकी जानकारी मांगी गई है उनके महंडारेट की जानकारी मांगी गई है जिससे दवाओं की उपलब्तता भरपूर है और सरकार उसकी तयारी कर सके और हमारा संगठन भी प्रादेशिक संगठन और हमारे जिले का संगठन इन सब चीजों के लिए कि एक दम चैतन है कि अ जन्पद में दवाओं की स्थिति चुकि कोरोना की स्थिति तो बहुत कम है और जो पिछली दवाएं आई हैं उनकी स्थिति अभी यह है कि मार्केट में तमाम दवाएं पड़ी हुई है तो अभी भी दवाओं का कोई कोई दवाएं चीज़ जैसे बढ़ती हैं तो हम लोग उसके लिए पता चल गी है कि कोरोना में कौन कुछी दवाय तैयार हो रही है तो उसकी तैयारी हमारी विभरपूर है और हमारी पूरी कोशिस होगी कि हमारे जन्पद में या पुर्बान चल में दावाओं को किसी प्रका का भाव नहीं हो आइसके लिए हम अपने प्रादेश कर दो